नमस्कार, आज हम कक्षा नौ की हिंदी की पुस्तक क्षितिज के अंतर्गत मेरे बचपन के दिन पाठ का संक्षिप्त अध्ययन करेंगे। मेरे बचपन के दिन पाठ में महादेवी जी ने अपने बचपन के उन दिनों को स्मृति के सहारे लिखा है, जब वे विद्यालय में पढ़ रही थीं। इस अंश में लड़कियों के प्रति सामाजिक रवैये, विद्यालय की सहपाठिनों, छात्रावास के जीवन और स्वतंत्रता आंदोलन के प्रसंगों का बहुत ही सजीव वर्णन किया गया है। पाठ के संक्षिप्त सार की ओर बढ़ते हैं। प्रस्तुत पाठ में लेखिका ने, यानी महादेवी जी ने, अपने बचपन के दिनों की प्रमुख घटनाओं का मनोरम चित्रण किया है। उन्होंने अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए लिखा है कि उनके खानदान में लड़कियों को पैदा होते ही मार दिया जाता था। अतः 200 वर्षों के बाद महादेवी जी ने अपने परिवार में जन्म लिया था। महादेवी के बाबा ने दुर्गा की पूजा करके कन्या को मांगा था, तो इसीलिए महादेवी जी को बचपन में कोई कष्ट नहीं सहन करना पड़ा था। उन्हें हर प्रकार की सुविधा उपलब्ध करवा दी गई थी। उनके लिए घर पर ही उर्दू, फारसी, अंग्रेजी आदि की पढ़ाई का प्रबंध किया गया था, किंतु उनकी माता ने उन्हें हिंदी पढ़ना सिखाया था। फिर उन्हें मिशन स्कूल में दाखिल करवा दिया गया, लेकिन उन्हें वहाँ का वातावरण रास नहीं आया। तब उन्हें क्रास्थवेट गर्ल्स कॉलेज की पांचवीं कक्षा में प्रवेश दिलवाया गया। छात्रावास में रहते हुए सुभद्रा कुमारी चौहान से महादेवी जी की मित्रता हो गई। सुभद्रा कुमारी कविताएँ लिखती थीं। महादेवी जी की माता भी भक्ति के गीत लिखा करती थी और उन्हें गाती थी। इन्हें माता से ही कविता लिखने की प्रेरणा मिली थी। इन्होंने पहले ब्रज भाषा में लिखना आरंभ किया। सुभद्रा कुमारी चौहान की संगति में रहकर महादेवी जी भी खड़ी बोली हिंदी में कविता लिखने लगी थीं। जब सुभद्रा कुमारी चौहान को पता चला कि महादेवी जी छिप छिप कर कविताएँ लिखती हैं, तो उन्होंने इनकी कापियाँ ढूंढकर कविताओं का पता लगाया और सारे छात्रावास में इस रहस्य को उजागर कर दिया। तब दोनों में पक्की मित्रता हो गई। जब दूसरी छात्राएँ खेला करती तो ये दोनों बैठकर तुकबंदी किया करती थीं। सौभाग्य से वो तुकबंदी विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में छप जाती थी। महादेवी जी की कविता पर पकड़ दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। वे अब कवि सम्मेलनों में भी भाग लेने लगी थीं। वो समय हिंदी प्रचार का समय था। महादेवी ने भी इस शुभ कार्य में अपनी कविताओं के माध्यम से महत्वपूर्ण सहयोग दिया। कवि सम्मेलनों में श्री हरिऔध, श्रीधर पाठक और रत्नाकर जैसे महान मनीषी होते थे। ऐसे सम्मेलनों में महादेवी अपना नाम सुनने के लिए बड़ी व्याकुल रहती थीं।
अनेक कवि सम्मेलनों में महादेवी जी प्रथम स्थान पर रहीं। एक कवि सम्मेलन में प्रथम पुरस्कार के रूप में उन्हें चांदी का नक्काशीदार कटोरा मिला था। उन्हीं दिनों गांधी जी आनंद भवन में आए थे। उन दिनों आनंद भवन स्वतंत्रता संग्राम का केंद्र बना हुआ था। महादेवी जी और उनकी अनेक सखियाँ अपने जेब खर्च में से पैसे बचाकर देश हित के लिए देती थीं। महादेवी जी ने गांधी जी को पुरस्कार में मिला अपना चांदी का कटोरा दिखाया। गांधी जी ने उस समय उनकी कविता तो नहीं सुनी, लेकिन उनका वो कटोरा अवश्य रख लिया। महादेवी जी अपने कटोरे को देश के प्रति अर्पित करके बहुत प्रसन्न हुई थीं। महादेवी वर्मा के छात्रावास में अनेक स्थानों से आई हुई छात्राएँ रहती थीं। जेबुन्निसा नाम की एक मराठी लड़की महादेवी जी का साफ़ सफ़ाई का काम देखती थी। वो हिंदी और मराठी दोनों भाषाएँ बोलती थी, किंतु वहाँ रहने वाली उस्तानी जीनत बेगम को मराठी बोलने पर ऐतराज़ था। किंतु जेबुन कहती हैं कि हम मराठी हैं तो मराठी ही बोलेंगे। वहाँ अवध से आई हुई कन्याएँ अवधी बोलती थीं और बुंदेलखंड से आई हुई बालिकाएँ बुंदेली बोलती थीं। सभी छात्राएँ एक मैस में खाना खाती थीं और एक प्रार्थना का उच्चारण करती थीं। वहाँ कोई विवाद नहीं था, अर्थात वहाँ सांप्रदायिक भावना का नामो निशान नहीं था। महादेवी जी ने विद्यापीठ में आने पर बेगम साहिबा का किस्सा लिखते हुए कहा है कि जिस भवन में महादेवी जी रहती थीं, उसी में जवारा के नवाब भी रहते थे। उनकी बेगम आग्रह करती थीं कि महादेवी उन्हें ताई कहे। बेगम के बच्चे महादेवी की माँ को चची जान कहते थे। दोनों परिवारों में अत्यधिक प्रेम था। बच्चों के जन्मदिन भी मिलकर मनाए जाते थे। बेगम साहिबा अपने बच्चों को तब तक पानी नहीं देती थी जब तक महादेवी उन्हें राखी न बांधे। इसी तरह मुहर्रम पर इनके लिए भी नए वस्त्र बनते थे। उस समय भारतवर्ष के वातावरण में जितनी निकटता और स्नेह का भाव था, यदि उतना बाद तक बना रहता तो भारतवर्ष की कहानी आज कुछ अलग प्रकार की ही होती।